हाय एवरीवन, आज हम पढ़ने जा रहे हैं व्याकरण बोध क्लास थ्री से। ओके, हमने इसका हिंदी रीडर का चैप्टर कंप्लीट कर लिया है, तो आज हम पढ़ रहे हैं व्याकरण बोध यानी कि हिंदी ग्रामर। ओके ना। सो, हमारा जो लेसन वन है यानी कि पार्ट एक, भाषा और लिपि। हमारे पहले पार्ट का नाम क्या है? भाषा और लिपि। ओके, अध्यापिका ने क्या लिखा है यहाँ पे? अध्यापिका ने बच्चों को भाषा के विषय में समझाया। अध्यापिका यानी कि आपकी टीचर यानी कि मैम। ओके ना, अध्यापक होता है यानी कि सर, अध्यापिका यानी मैम। क्या समझाया बच्चों को? भाषा के बारे में। उन्होंने आज उनको क्या पढ़ाया है? भाषा पढ़ाया है। उसमें उन्होंने बताया बच्चों ने ध्यान से सुना और समझा। अब जब मैम बता रही थी तो बच्चे उसको ध्यान से सुन रहे थे और समझ रहे थे। ओके, अध्यापिका ने प्रश्नों के उत्तर लिखने को कहा। अब जब बच्चों ने समझ लिया सुन के, तो फिर अध्यापिका ने क्या बोला कि अब आप इसका प्रश्न प्रश्न का आंसर लिखो। बच्चों ने उत्तर लिखे और याद किए। अब बच्चों ने आंसर भी लिख लिया और उसको याद भी कर लिया। आपके स्कूल में भी होता है ना, आपकी क्लास में भी मैम आपको चैप्टर क्लियर करती है, फिर आपको क्वेश्चन आंसर लिखवाती है, फिर आप उसको लिख के याद करते हो, है ना। फिर अध्यापिका ने बच्चों को कैसे समझाया? आप पूछ रहे हैं कि अध्यापिका ने बच्चों को कैसे समझाया था, आप बताओ। मैं भी आपको कैसे समझा रही हूँ? बोलकर, बोलकर समझा रही हूँ ना। तो आपने कैसे, अध्यापिका ने कैसे समझाया बच्चों को? बोलकर। ओके, बच्चों ने अध्यापिका की बातें कैसे समझी? मैंने बोल दिया, आपने कैसे समझा उसको? सुनकर। कैसे समझा आपने उसको? सुनकर। तो ये भाषा का एक रूप है, मैंने बोला और आपने सुना। ठीक है, ये एक रूप हुआ भाषा का। फिर भाषा, भाषा बोलचाल तथा लिखने का वह माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने विचारों विचारों और भावों को प्रकट करते हैं। ठीक है, तथा दूसरों के विचारों और भावों को समझते हैं। भाषा क्या है? जिससे जिसे हम अपने भाव को, अपने मन की बात को, अपनी सोच को दूसरों को समझाते हैं और दूसरों की बात को और सोच को हम सुनकर समझते हैं। ओके, भाषा के रूप, भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के तीन रूप होते हैं। भाषा के कितने रूप होते हैं? तीन रूप। भाषा के कौन-कौन से तीन रूप होते हैं? तो भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक, लिखित एंड सांकेतिक। ओके, मौखिक, लिखित एंड सांकेतिक। आज मैंने आपको सिर्फ इतना ही पढ़ाया है कि भाषा क्या है, है ना, और भाषा के कितने रूप हैं। भाषा क्या है मैंने आपको बताया, अपने भावों और विचारों को दूसरों को बोलकर बताना और दूसरों के भावों या विचारों को सुनकर समझना भाषा कहलाता है। और भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक, लिखित एंड सांकेतिक। ओके ना, is that clear? Good. So आज के लिए बस इतना ही। Thank you and keep smile.